अच्छा बच्चों, आज हम परमाणु संख्या atomic number के बारे में अध्ययन करेंगे। परमाणु संख्या क्या होती है ये तो हम सब जानते हैं कि परमाणु के नाभिक के अंदर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन विद्यमान होते हैं। तो जो प्रोटॉन होते हैं उन प्रोटॉन की संख्या को ही हम परमाणु संख्या कहते हैं। एक परमाणु में उपस्थित प्रोटॉन की संख्या उसकी परमाणु संख्या को इंगित करती है और परमाणु जो संख्या जो होती है परमाणु संख्या को Z के द्वारा प्रदर्शित करते हैं। कोई भी तत्व है उस तत्व के सभी अणुओं की परमाणु संख्या जो है वो सब समान होती है, Z का मान समान होता है और उसे हम यानी कि अपन प्रोटॉन की संख्या के द्वारा इनकी परिभाषित कर सकते हैं। तो जैसे मान लेते हैं कि हाइड्रोजन परमाणु है, हाइड्रोजन परमाणु जो है वो यानी कि उसका परमाणु क्रमांक कितना होता है, एक होता है। इसलिए हाइड्रोजन के लिए अपन कह सकते हैं कि Z बराबर वन, Z बराबर वन, इसका अर्थ क्या हुआ कि हाइड्रोजन परमाणु के नाभिक में केवल एक ही प्रोटॉन पाया जाता है। इसी प्रकार जैसे मान लो कार्बन है, कार्बन कितने नंबर पर आता है और सारणी में छः नंबर पर आता है। तो कार्बन के लिए क्या लिखेंगे अपन, Z बराबर सिक्स। इसका मतलब क्या हुआ कि इस प्रकार एक परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन की कुल, यानी कि कार्बन जो परमाणु है उसके प्रोटॉन की संख्या कितनी हुई, परमाणु संख्या कितनी हुई, छः हुई। इस प्रकार हम कह सकते हैं कि एक परमाणु के नाभिक के अंदर उपस्थित प्रोटॉन की कुल संख्या, प्रोटॉन कितने हैं वो प्रोटॉन की कुल संख्या ही उसकी परमाणु संख्या कहलाती है। ठीक है, अब उसके बाद में आती है द्रव्यमान संख्या। द्रव्यमान संख्या atomic mass. Atomic mass क्या होता है? द्रव्यमान आपको पता है कि भाई नाभिक के अंदर उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों के योग जब अपन करते हैं दोनों का, तो उसका इनकी द्रव्यमान आता है। तो एक परमाणु के अवपरमाणविक कण, अवपरमाणविक कण कौन कौन से हो गए? प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन होते हैं। तो अवपरमाणविक कणों के अध्ययन के बाद इस निष्कर्ष के ऊपर हम पहुंचते हैं व्यवहारिक रूप से परमाणु का द्रव्यमान क्या होता है, उसमें विद्यमान प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों के द्रव्यमान के योग के बराबर होता है। ये परमाणु के प्रोटॉन न्यूट्रॉन कहाँ उपस्थित होते हैं? ये परमाणु के नाभिक के अंदर उपस्थित होते हैं। और इन दोनों को ही प्रोटॉन और न्यूट्रॉन अर्थात जो नाभिक के अंदर उपस्थित हैं, इन दोनों को हम प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों को न्यूक्लियॉन कहते हैं, अर्थात नाभिक को हम न्यूक्लियॉन के नाम से भी जानते हैं। परमाणु जो है उसका लगभग संपूर्ण का संपूर्ण कहो कंप्लीट यानी कि द्रव्यमान है वो कहाँ उपस्थित होता है? नाभिक में ही पाया जाता है। मान लेते हैं उदाहरण के तौर पर कार्बन है, कार्बन का द्रव्यमान कितना होगा? वैसे द्रव्यमान लगभग परमाणु संख्या के लगभग दुगने के बराबर होता है, लगभग, फिक्स नहीं, लगभग बराबर होता है। तो जैसे कार्बन छः नंबर पर आता है तो द्रव्यमान कितना होता है इसका? बारह यूनिट होता है। और तो उसके अंदर बारह है तो अब बारह में आपको पता है कि कार्बन परमाणु कितने नंबर पर आता है? छः नंबर पर। तो परमाणु क्रमांक है वो इसका क्या कहलाएगा? प्रोटॉन की संख्या। तो प्रोटॉन की संख्या तो कितनी होगी? छः। और बारह में से इनकी जब छः घटा देंगे तो न्यूट्रॉन की संख्या कितनी आ गई? छः। तो इस प्रकार से यानी कि इसका टोटल यानी कि प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन दोनों का यानी कि योग करते हैं तो छः प्लस छः तो टोटल कितना आ गया? बारह यूनिट आ गया। इस प्रकार एल्यूमिनियम का द्रव्यमान सत्ताईस यूनिट है, हैं? उसमें इसका अर्थ ये हो गया तेरह तो प्रोटॉन है, जब सत्ताईस में तेरह प्रोटॉन है तो सत्ताईस में तेरह प्रोटॉन की संख्या घटा देंगे तो न्यूट्रॉन कितने आ गए? चौदह आ गए। तो इस प्रकार से प्रोटॉन और न्यूट्रॉन दोनों के योग जो होता है उस योग को ही हम यानी कि द्रव्यमान के नाम से जानते हैं, परमाणु का द्रव्यमान कहलाता है, दोनों का योग होता है। अर्थात ऐसे कह सकते हैं कि एक परमाणु के नाभिक में उपस्थित प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की कुल संख्या के योग को ही द्रव्यमान संख्या कहा जाता है। और द्रव्यमान जो संख्या जो है, परमाणु, किसी परमाणु को दर्शाने के लिए परमाणु संख्या, द्रव्यमान संख्या और तत्व का प्रतीक इस प्रकार से लिखते हैं। जैसे कि मान लो किसी तत्व का प्रतीक लिख दिया, ये इनकी बॉक्स में जैसे प्रतीक लिखा हुआ है, तो इसके नीचे की साइड में यहाँ पर परमाणु संख्या लिखेंगे। जैसे कार्बन लिखा तो सी लिख दिया यहाँ पर, और सी लिखने के बाद में यहाँ अपन लिखेंगे छः, परमाणु संख्या कितनी है उसकी? छः, और ऊपर लिखते हैं उसका द्रव्यमान संख्या, सी के इधर लिखेंगे अपन बारह, तो सी छः नीचे और बारह ऊपर। इस प्रकार से यानी कि इसको देखने से मालूम लग जाएगा कि ये कार्बन है, कार्बन की परमाणु संख्या छः है और द्रव्यमान संख्या बारह है। और ये बच्चों आपको इनकी होमवर्क दिया गया है, ये होमवर्क आपको कंप्लीट करना है।